नमस्कार, जय हिंद। WiFi Knowledge में आप सभी का स्वागत है। गाइज, मैं राम लखन सैनी आज आपके लिए लेकर आया हूँ बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक जिसका नाम है पृथ्वी की उत्पत्ति, origin of the earth. Guys, ये जो चैप्टर है ये क्लास 11 का दूसरा चैप्टर है, लेकिन ना केवल क्लास 11 बल्कि ये हमारे लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना क्लास 11 के लिए है। इसलिए गाइज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई थी। गाइज, पृथ्वी की उत्पत्ति को समझने से पहले हमें सौरमंडल को भी समझना होगा, क्योंकि गाइज पृथ्वी की जो उत्पत्ति है वो सौरमंडल से हुई है। तो ये है हमारा सौरमंडल। देखिए हमारा जो ये सौरमंडल है ये तस्तरीनुमा है, यानी कि एक डिस्क के टाइप का है, और इस सौरमंडल के केंद्र में स्थित है सूर्य और सूर्य के चारों तरफ आठ ग्रह स्थित है, जिसमें से सबसे पहला ग्रह है बुध, इसके बाद में शुक्र, तीसरे नंबर पर स्थित है हमारी पृथ्वी, इसके बाद में चौथे नंबर पर स्थित है मंगल। मंगल ग्रह जो है वो चौथे नंबर पर स्थित है। इसके बाद में पांचवें नंबर पर स्थित है बृहस्पति। देखिए बृहस्पति जो है वो हमारे इस सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसके बाद में छठे नंबर पर स्थित है शनि, और शनि भी जो है वो हमारे इस सौरमंडल का दूसरा बड़ा ग्रह है। पहला सबसे बड़ा ग्रह जो है वो है बृहस्पति, इसके बाद में है शनि, और सातवें नंबर पर स्थित है अरुण, और अंत में, अंत में आठवें नंबर पर स्थित है वरुण। इस प्रकार हमारे इस सौरमंडल में आठ ग्रह स्थित हैं, जिसमें से सूर्य के सबसे निकटतम है बुध और सबसे अंतिम छोर पर स्थित है वरुण। और ये सभी आठों ग्रह जो हैं वो सूर्य के चारों तरफ एक निश्चित कक्षा में सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। लेकिन इनमें से छह ग्रह ऐसे हैं जो सूर्य के पश्चिम से पूर्व दिशा में चक्कर लगाते हैं। इसके विपरीत दो ग्रह ऐसे भी हैं जो सूर्य के पूर्व से पश्चिम दिशा में चक्कर लगाते हैं। इनमें से एक ग्रह है शुक्र। देखिए शुक्र और दूसरा ग्रह है अरुण। ये दोनों ग्रह जो हैं ये पूर्व से पश्चिम दिशा में चक्कर लगाते हैं। और इनके अलावा बाकी के सभी आठ ग्रह, इनके अलावा बाकी के सभी छह ग्रह पश्चिम से पूर्व दिशा में चक्कर लगाते हैं, पश्चिम से पूर्व दिशा में चक्कर लगाते हैं। गाइज, क्या आपको पता है कि हमारी पृथ्वी ही इस सौरमंडल में एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन की उत्पत्ति हुई है, यानी कि जीव की उत्पत्ति हुई है। इसके अलावा बाकी के सभी सात ग्रह पर जीवन की उत्पत्ति नहीं हुई है। गाइज, हमारी पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति का जो सबसे बड़ा कारण है वो है पानी, क्योंकि हमारी जो पृथ्वी है वो एक ऐसी जगह पर स्थित है जहाँ पर पानी द्रव अवस्था में उपस्थित रहता है और इसी स्थिति को हम जानते हैं गोल्डीलॉक्स जोन के नाम से। देखिए, हमारी जो पृथ्वी की स्थिति है उससे हम गोल्डीलॉक्स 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 जोन के नाम से जानते हैं। गोल्डीलॉक्स जोन जो है वो एक ऐसी स्थिति होती है जहाँ पर द्रव जो है, जहाँ पर पानी जो है वो द्रव अवस्था में रह सकता है और किसी भी ग्रह के लिए यह आवश्यक है, किसी भी ग्रह पर जीवन की उत्पत्ति के लिए यह आवश्यक है कि वो ग्रह गोल्डीलॉक्स जोन में उपस्थित हो। गाइज, अब हम जान लेते हैं पृथ्वी और सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित जो परिकल्पनाएं हैं उनके बारे में। देखिए, वैसे तो प्राचीन काल से ही सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित और पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित परिकल्पनाएं विभिन्न विद्वानों के द्वारा प्रस्तुत की गई थी, लेकिन गाइज वर्तमान में उनका कोई महत्व नहीं है क्योंकि वो सभी परिकल्पनाएं काल्पनिक आधार पर रखी गई थी। वर्तमान में उन्हीं परिकल्पनाओं का महत्व है जो वैज्ञानिक आधार पर प्रस्तुत की गई हो। गाइज, इस प्रकार वैज्ञानिक आधार पर प्रस्तुत की गई परिकल्पनाओं को हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें से पहली है अद्वैतवादी और दूसरी है द्वैतवादी। देखिए, अद्वैतवादी जो परिकल्पना है वो ये बताती है कि हमारी पृथ्वी और सौरमंडल की उत्पत्ति एक तारे से हुई है। सौरमंडल की उत्पत्ति एक तारे से हुई है, जबकि द्वैतवादी परिकल्पना जो है वो ये बताती है कि पृथ्वी और सौरमंडल की उत्पत्ति दो तारों से हुई है। इस प्रकार अद्वैतवादी परिकल्पना को मोनिस्टिक और द्वैतवादी परिकल्पना को ड्यूलिस्टिक परिकल्पना के नाम से जानते हैं। अद्वैतवादी परिकल्पना के समर्थक थे कास्ते the Buffon, Immanuel Kant और लाप्लास। सबसे पहले कास्ते the Buffon, ये एक फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता थे, ये फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे। इन्होंने सबसे पहले सत्रह सौ उनचास में एक अद्वैतवादी परिकल्पना प्रस्तुत की। इसके बाद में 1755 में 1755 में इमैनुअल कांट ने 1755 में इमैनुअल कांट ने एक परिकल्पना प्रस्तुत की जिसे वायव्य राशि परिकल्पना के नाम से जानते हैं, वायव्य राशि परिकल्पना। इसके बाद लाप्लास महोदय ने सत्रह सौ छियानवे, लाप्लास महोदय ने सत्रह सौ छियानवे में एक परिकल्पना रखी जिसे निहारिका, निहारिका परिकल्पना के नाम से जानते हैं। अब बात कर लेते हैं द्वैतवादी परिकल्पनाओं के बारे में। तो इसमें है तो द्वैतवादी परिकल्पनाओं के समर्थक हैं चेम्बरलिन, जेम्स जीन्स और जेफरीज और रसेल। सबसे पहले जानते हैं चेम्बरलिन के बारे में। इन्होंने 1905 में, चेम्बरलिन ने 1905 में एक परिकल्पना प्रस्तुत की जिसे ग्रहाणु, ग्रहाणु परिकल्पना के नाम से जानते हैं। इसके बाद जेम्स जीन ने 1919 में, जेम्स जीन्स ने 1919 में एक परिकल्पना रखी जिसे ज्वारीय परिकल्पना, ज्वारीय परिकल्पना, ज्वारीय परिकल्पना के नाम से जानते हैं। इसके बाद जेफरीज महोदय ने इस परिकल्पना में, ज्वारीय परिकल्पना में उन्नीस सौ उनतीस में संशोधन किया। इसी प्रकार रसेल महोदय ने द्वितारक परिकल्पना प्रस्तुत की। रसेल महोदय की है द्वितारक परिकल्पना। गाइस, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि सौरमंडल की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि विभिन्न वैज्ञानिकों ने हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित विभिन्न प्रकार की परिकल्पनाएं प्रतिपादित की थी। तो इस क्रम में सबसे पहले हम जानेंगे इमैनुअल कांट की परिकल्पना को। देखिए, कांट महोदय ने 1755 में, 1755 में अपनी परिकल्पना वायव्य राशि परिकल्पना, अपनी परिकल्पना वायव्य राशि परिकल्पना के माध्यम से बताया कि प्राचीन काल में लगभग आज के पाँच अरब वर्ष पहले आदिकाल में जहाँ पर आज हमारा सौरमंडल उपस्थित है उस स्थान पर आद्य पदार्थ उपस्थित था, आद्य पदार्थ विद्यमान था। और ये जो आद्य पदार्थ था वो क्या था? ठंडा था, साथ ही साथ गतिहीन था, यानी कि इसमें किसी प्रकार की कोई गति नहीं थी। अब क्या होता है, इन कणों में आपसी आकर्षण से, इन कणों में क्या होता है, आकर्षण होता है, जिसके फलस्वरूप इनमें क्या हो जाती है, टक्कर होने लग जाती है। इन कणों में टक्कर होने लग जाती है और इस टक्कर, इन कणों की टक्कर के फलस्वरूप क्या होता है, इस आद्य पदार्थ में गति उत्पन्न हो जाती है और साथ ही साथ ये जो आद्य पदार्थ है इसके तापमान में अत्यधिक वृद्धि हो जाती है, इसके तापमान में वृद्धि हो जाती है। अब देखिए क्या होगा, ये जो आद्य पदार्थ था इसमें गति उत्पन्न हो गई और साथ ही साथ इसके तापमान में वृद्धि हो गई, जिससे ये पदार्थ जो है, ये जो आद्य पदार्थ है ये वायव्य पदार्थ में बदल जाता है। ये जो आदि पदार्थ है ये वायव्य राशि में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्रकार एक आद्य पदार्थ से, एक ठंडे और गतिहीन आद्य पदार्थ से एक वायवीय राशि की उत्पत्ति हो जाती है और इस वायवीय राशि से एक गतिशील और तप्त निहारिका की उत्पत्ति उत्पत्ति हो जाती है। ये जो वायवीय राशि है इससे एक गतिशील और साथ ही साथ तप्त, गतिशील और तप्त निहारिका की उत्पत्ति हो जाती है। वापस से समझ वापस से समझिएगा, प्राचीन काल में आज के लगभग पाँच पाँच अरब वर्ष पहले जहाँ पर आज हमारा सौरमंडल उपस्थित है वहाँ पर आद्य पदार्थ उपस्थित था और ये जो आद्य पदार्थ था ये ठंडा था और साथ ही साथ गतिहीन था। अब क्या होता है, इसके कणों में आपसी आकर्षण से टक्कर हो जाती है, इन कणों में टक्कर होने लग जाती है और इस टक्कर के फलस्वरूप क्या हो जाता है, इस आद्य पदार्थ में गति उत्पन्न हो जाती है और साथ ही साथ इसके तापमान में अत्यधिक रूप से वृद्धि हो जाती है। इस प्रकार ये जो आद्य पदार्थ है ये वायवीय राशि में बदल जाता है और इस वायवीय राशि से ही एक गतिशील और तप्त निहारिका की उत्पत्ति हो जाती है। और इस प्रकार ये तप्त निहारिका जो अब गतिशील थी, इसमें क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण, यानी कि अपकेंद्रीय बल के फलस्वरूप, कौन से बल के फलस्वरूप, अपकेंद्रीय बल से, अपकेंद्रीय बल से नौ छल्ले निकलते हैं। इस प्रकार इस निहारिका से अपकेंद्रीय बल से नौ छल्ले बाहर आ जाते हैं और इन नौ छल्लों से नौ ग्रह की उत्पत्ति हो जाती है। इन नौ छल्लों से नौ ग्रह बन जाते हैं। इस प्रकार हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति हो जाती है। लेकिन गाइज, ये जो परिकल्पना है ये विभिन्न वैज्ञानिकों द्वारा आलोचना आलोचना का शिकार बन जाती है, क्योंकि वैज्ञानिकों ने बताया कि किसी भी निहारिका में या किसी भी आद्य पदार्थ में टक्कर के फलस्वरूप उसमें गति उत्पन्न नहीं हो सकती और साथ ही साथ उसके तापमान में वृद्धि नहीं हो सकती। इसके बाद में अगली जो परिकल्पना है वो लाप्लास महोदय द्वारा प्रतिपादित की जाती है। लाप्लास महोदय ने सत्रह सौ छियानवे में सत्रह सौ छियानवे में एक परिकल्पना प्रतिपादित की जिसका नाम था निहारिका परिकल्पना। निहारिका परिकल्पना। देखिए, ये जो निहारिका परिकल्पना है ये इमैनुअल कांट की जो परिकल्पना है इसके दोषों को दूर करती है। लाप्लास महोदय को पता था कि कांट महोदय ने कौन सी गलतियां की है, इसलिए उन गलतियों को दूर करने के लिए लाप्लास महोदय ने सत्रह सौ छियानवे में निहारिका परिकल्पना प्रतिपादित की। इन्होंने बताया कि ब्रह्मांड में जहाँ पे आज हमारा सौरमंडल उपस्थित है उस स्थान पर पहले से ही एक तप्त और गतिशील निहारिका उपस्थित थी। इन्होंने बताया कि जहाँ पर आज हमारा सौरमंडल है वहाँ पर प्राचीन काल में एक तप्त और गतिशील निहारिका पहले से ही उपस्थित थी।
देखिए ये है निहारिका, और ये जो निहारिका है ये पहले से ही तप्त थी, यानी कि इसका तापमान अत्यधिक था और साथ ही साथ ये गतिशील थी। अब क्या होता है, अब केंद्रीय बल के फलस्वरूप और साथ ही साथ इसके तापमान में धीरे धीरे कमी के फलस्वरूप क्या होता है, ये निहारिका सिकुड़ने लगती है और इसका जो बाहरी भाग है वो आंतरिक भाग का साथ नहीं दे पाता है। इसके फलस्वरूप क्या हो जाता है, बाहरी भाग अलग रह जाता है, बाहरी भाग जो है इसका वो आंतरिक भाग का साथ नहीं दे पाता और इससे अलग हो जाता है। और इसी भाग से, इस बाहरी भाग से ही नौ ग्रहों की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार लाप्लास महोदय ने निहारिका परिकल्पना का प्रतिपादन किया। गाइज, इस प्रकार लाप्लास महोदय की जो निहारिका परिकल्पना है ये लगभग डेढ़ सौ वर्षों तक समर्थन प्राप्त करती रहती है। लगभग डेढ़ सौ वर्षों तक इसका आदर होता रह, आदर होता रहता है। लेकिन गाइज आगे चलकर ये परिकल्पना भी आलोचना की शिकार हो जाती है, क्योंकि गाइज जो गणितीय सिद्धांत है law of conservation of angular momentum, यानी कि कोणीय आवेग की जो स्थिरता का सिद्धांत है, इस सिद्धांत को ये परिकल्पना सेटिस्फाई करने में असंतुष्ट साबित होती है। देखिए गणितीय सिद्धांत है कोणीय आवेग की स्थिरता का सिद्धांत। इस प्रकार इस सिद्धांत को ये परिकल्पना सेटिस्फाई करने में असंतुष्ट साबित होती है और इसका समर्थन भी जाता रहता है। इस सिद्धांत के बारे में हम अगली क्लासों में समझेंगे। गाइज, इस सिद्धांत के अनुसार होना ये चाहिए था, यदि पृथ्वी और सौरमंडल की उत्पत्ति यदि निहारिका से हुई है तो जो एंगुलर मोमेंटम है वो सूर्य में, वो सूर्य में और ग्रह में बराबर होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। वर्तमान में जितना एंगुलर मोमेंटम सूर्य में है उतना ग्रहों में नहीं है। लगभग अट्ठानवे परसेंट एंगुलर मोमेंटम ग्रहों में है, जबकि मात्र दो प्रतिशत एंगुलर मोमेंटम ही सूर्य में स्थित है। इस प्रकार ये परिकल्पना आलोचना के शिकार हो जाती है। गाइज, अब हम जान लेते हैं अगली महत्वपूर्ण परिकल्पना के बारे में। अगली महत्वपूर्ण परिकल्पना है चेम्बरलिन महोदय की ग्रहाणु परिकल्पना। देखिए, चेम्बरलिन ने 1905 में यानी कि 1905 में एक महत्वपूर्ण परिकल्पना प्रतिपादित की, जिसका नाम था ग्रहाणु परिकल्पना।
ये जो परिकल्पना है ये एक द्वैतवादी परिकल्पना है। द्वैतवादी परिकल्पना के अनुसार हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति दो तारों से हुई है, जबकि इससे पूर्व की लाप्लास महोदय की निहारिका परिकल्पना और कांट महोदय की वायवीय राशि परिकल्पना, वो दोनों अद्वैतवादी परिकल्पनाएं थी। और जबकि चेम्बरलिन महोदय की ग्रहाणु जो परिकल्पना है ये एक द्वैतवादी परिकल्पना है। इस परिकल्पना में चेम्बरलिन ने बताया कि प्राचीन काल में, आदि काल में दो तारे थे। एक तो था हमारा सूर्य जो ठंडा था और गतिहीन था। इसके विपरीत एक दूसरा तारा भी था जो सूर्य का साथी तारा कहलाया, और ये जो साथी तारा था ये अपने पथ पर गतिशील था। जब ये साथी तारा सूर्य के पास से गुजरता है तब सूर्य में से इसकी गुरुत्वाकर्षण शक्ति के फलस्वरूप, देखिए इसकी गुरुत्वाकर्षण शक्ति के फलस्वरूप क्या होता है, सूर्य में से असंख्य धूलिकण, असंख्य जो कण है वो बाहर निकलने लगते हैं। साथी तारे की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के फलस्वरूप सूर्य में से असंख्य धूलिकण बाहर निकलते हैं और ये धूलिकण ही ग्रहाणु कहलाते हैं। ये जो धूलिकण थे ये ही ग्रहाणु कहलाते हैं। देखिए इन ग्रहाणु में से कुछ ग्रह, जो ग्रहाणु थे वो बड़े आकार के थे। इन ग्रहाणु में से कुछ जो ग्रहाणु थे वो बड़े आकार के थे और वो बड़े आकार के ग्रहाणु ही भावी ग्रहों के लिए न्यूक्लियस बनते हैं, उनके केंद्रीय भाग बनते हैं। इस प्रकार धीरे धीरे उन न्यूक्लियस के उन केंद्रीय भाग के साथ में असंख्य ग्रहाणु मिलकर एक बड़े आकार के पिंड बनते हैं और उन पिंडों से ही ग्रहों का निर्माण होता है और इस प्रकार हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति हो जाती है। लेकिन गाइज ये जो परिकल्पना है ये भी आगे चलकर आलोचना की शिकार बनती है, क्योंकि गाइज ये भी गणितीय नियमों को संतुष्ट करने में असमर्थ साबित होती है। ये भी जो गणितीय सिद्धांत है, कोणीय आवेग की स्थिरता का सिद्धांत, उसको सेटिस्फाई करने में असंतुष्ट होती है। इस प्रकार चेम्बरलिन महोदय की जो परिकल्पना थी इसका समर्थन भी जाता रहता है। अगली महत्वपूर्ण परिकल्पना है जेम्स जींस की ज्वारीय परिकल्पना। देखिए जेम्स जींस महोदय ने 1919 में यानी कि 1919 में एक परिकल्पना प्रतिपादित की जिसका नाम था ज्वारीय परिकल्पना। ये जो परिकल्पना थी ये भी द्वैतवादी परिकल्पना थी, यानी कि इसके अनुसार भी हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति दो तारों से हुई है। देखिए जेम्स जींस ने 1919 में ज्वारीय परिकल्पना प्रतिपादित की और जेफरीज ने उन्नीस सौ उनतीस में यानी कि 1929 में इसमें संशोधन किया।
इस परिकल्पना में जेम्स जीन्स ने बताया कि हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति दो तारों से हुई है, जिसमें से एक तो था हमारा सूर्य और दूसरा तारा था इसका साथी तारा, सूर्य का साथी तारा। देखिए, ये जो साथी तारा था ये अपने पथ पर गतिमान था और सूर्य की तरफ ये बढ़ रहा था। इस प्रकार ज्यों-ज्यों ये साथी तारा सूर्य की तरफ बढ़ रहा था, त्यों-त्यों हमारे सूर्य में से एक ज्वार उत्पन्न हो रहा था और ये ज्वार उसी प्रकार से था जिस प्रकार से आज सूर्य और चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के फलस्वरूप हमारी पृथ्वी पर उत्पन्न होता है। और ज्यों-ज्यों ये साथी तारा सूर्य के पास बढ़ रहा था, त्यों-त्यों इस ज्वार में वृद्धि होती जा रही थी और एक समय ऐसा आता है कि हमारे सूर्य में से एक फिलामेंट टूटकर अलग हो जाता है। देखिए, ये जो फिलामेंट है ये इस प्रकार की आकृति का था, यानी कि ये किनारों पर से पतला था और मध्य में से मोटा था। क्योंकि देखिए, साथी तारे का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो भी प्रारंभ में कम था और बाद में जब वो सूर्य के निकट आ जाता है तब इसके गुरुत्वाकर्षण में वृद्धि हो जाती है। इसी कारण से जो फिलामेंट था वो किनारों पर से पतला था और मध्य में से मोटा था। अब देखिए, ये जो फिलामेंट है धीरे-धीरे ठंडा होता जाता है और सिकुड़न के फलस्वरूप इसके टुकड़े हो जाते हैं और इस प्रकार ये जो फिलामेंट है ये नौ टुकड़ों में टूट जाता है और इन नौ टुकड़ों से ही नौ ग्रहों का निर्माण होता है। इस प्रकार गाइज हमारे सौरमंडल का निर्माण हो जाता है। इस प्रकार गाइज आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम ब्रह्मांड के बारे में जानेंगे कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है।